हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। कल हमारे इधर खूब सारी बारिश हुई थी तो मैंने सारे अपने इंडोर प्लांट जितने भी थे सबको छत पे रख दिया था। इस बारी गर्मी इतनी भयंकर पड़ी कि हमारे इंडोर प्लांट भी सारे ख़राब होने लगे। सारे पत्ते पीले, जो कि कभी ऐसा नहीं हुआ था, इतने सालों से पौधे हम लगा रहे हैं, लेकिन कभी ऐसा नहीं हुआ कि मनी प्लांट हमारे ख़राब हो गए हों। लेकिन इस बार इतनी तेज़ गर्मी थी, इतनी लू पड़ी कि सारे जो सीढ़ी पे पौधे थे, बालकनी में पौधे थे, वो सब भी बिल्कुल ही ख़राब हो गए। लेकिन अब फिर से उन्हें ठीक करना है। हम है गार्डनर तो हमें तो इन सब चीज़ों को देखना ही पड़ेगा। सर्दी, गर्मी, धूप, बरसात, हर चीज़ हमारे पौधों को झेलना है और हमें भी साथ में झेलना है और सबको फिर से ठीक करके दोबारा से अपने पौधों को नई ज़िंदगी देनी है। तो ये मैंने सारे मनी प्लांट अभी छत पे ही थे तो मैंने कहा इनकी थोड़ी सी देख रेख भी कर दूँ, अच्छे से सबको ठीक कर दूँ। तो जितने भी इसमें पीले पत्ते थे, ब्राउन पत्ते थे, जो भी थे, टिप्स ब्राउन हो रखे थे, सबको मैंने अच्छे से तोड़ के हटा दिया है और बिल्कुल ही साफ़ कर दिया अपने पूरे पौधे को। अब इसमें सारे ग्रीन पत्तियाँ ही बची हैं। अब इसमें मैंने क्या किया है, इसमें मैंने डाला है सीवीड लिक्विड फर्टिलाइज़र। इससे ग्रोथ भी बड़ी तेज़ हो जाती है और पौधों की पत्तियाँ भी हरी भरी होती है और जड़ें भी बहुत जल्दी से ग्रोथ करती है। बहुत अच्छा होता है ये पौधों के लिए। एक एम एल या दो एम एल हम दो लीटर पानी में जिसके बना रहे हैं तो दो तीन एम एल डालेंगे और अच्छे से पूरे पत्तों को भिगा देंगे और इसकी मॉस स्टिक है, सबको भिगा देंगे। मिट्टी इनकी गीली है, इसलिए मैं मिट्टी में नहीं डालूँगी क्योंकि कल बरसात में मैंने रखा था तो सारी मिट्टी अच्छे से गीली हो गई थी, तो इसलिए सिर्फ पत्तों को ही भिगाऊँगी। अच्छे से सारे पत्तों को भिगा देना है और फिर इनको ऐसी मैं अंदर फिर रख दूँगी। इसको मैं ना अच्छे से जहाँ पे था पहले से ही मेरे सीढ़ी पे वहीं पे रखूँगी इनको। तो मैं सब करके फिर आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, मैंने सारे अच्छे से सारे पौधों को मैंने सीविड लिक्विड फर्टिलाइज़र डालने के बाद सबको सीढ़ी पे मैंने अच्छे से रख दिया। इतनी बड़ी बड़ी बेलें हैं सब में वहीं पर ही, तो सबको मैंने पूरे रेलिंग पे अच्छे से लपेट दिया है। इतनी ज़्यादा मेहनत लगी है इनको ठीक करने में क्योंकि इनकी बेल बहुत ज़्यादा ही लंबी लंबी हो रखी थी मनी प्लांट की, सब एक दूसरे में उलझे हुए थे, लेकिन फिर भी सबको सुलझा के सबको अच्छे से मैंने सीढ़ी के पोर्शन में अच्छे से रखा है। यही काम करने में मुझे दो घंटे लग गए। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू और मेरे साथ में हमेशा बने रहिए।